पाद कीज़े इशो पनिशद अठारहमा नंबर श्लोक जो इस बुक का अंतिम श्लोक है ठीक है उसका उच्चारण सीखेंगे हम अगने नैसुपधाराए अस्वान विश्वानी देव वायुनानी विद्वान योधि अस्मत जुहुराणम एनो भूई श्ठामते नम उक्तिम विधें शीरप्रवपात के द्वाराशदार्थ और अनुवाद अगने अगनी के समान शक्तिशाली भगवान नय कृपया ले चलें सुपधा सही मार्ग से राये अपने पास तक पहुचने के लिए अस्मान हमें विश्वानी समस्त देव हे भगवान वयुनानी कर्मों को विद्वान जानने वाला ज्याता युयोदी कृपया हटाईए अस्मत हमसे जुहुरानम मार्ग के सारे अवरोधों को एनह सारी बुराईया भुयिष्ठाम अत्यधिक ते आपको नमह उक्तिम नमस्कार के वचन विद्वेम मैं करता हूँ अनुवात हे अगनी के समान शक्तिशाली भगवान हे सर्वशक्तिमान अब मैं आपको नमस्कार करता हूँ और आपके चर्नों पर दंडवत प्रणाम करता हूँ हे भगवान आप अपने तक पहुँचने के लिए मुझे सही मार्ग पर ले चलें और चुंकि आप मेरे द्वारा भूत काल में किया गया सब कुछ जानते हैं अतएव मुझे विगत पापों के फलों से मुक्त कीजिए जिससे मेरी प्रगती में कोई अवरोध न आए यह जो इश्वपनिशद है इसमें भगवान से प्रार्थना कर रहा है एक भक्त यही है जो दीरे दीरे आप एक्स्प्राइशन देखिएगा तो आपको समझ में आएगा अभी हमने पांच लोग तक कर लिया है वर्नन तो उसका अलग वीडियो रहता है तो इसमें सिर्फ उचारण सीखते हैं तो पहला जो लाइन है उसमें सारे शब्द सिंगल शब्द ह वुश्वान देव वयुणाद विद्वान है फिर यहां रुखेंगे लाइन कंप्लीट सेकंड लाइन में यूध युयोध यूध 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 ही अस्मत जुःणम एनो ये चार शब्दों का संद narrative है यूयोधि अस्मत जुहुरानम एनह है और बात में वो क्या होता है जब उसको हम श्लोका के रूप में बोलते हैं तो एनह के जगह एनो तो यह जब सम्धी हुआ तो जुहुरानम का म एनह का ए मिलके जुहुरा न में नो म और ए मिलके में हो गया एनह हो गया में नो तो हम जब विच्छेद करेंगे तो हम वैसे अलग-अलग बोलेंगे यूयोधि अस्मत जुहुरानम एनो फिर यूयोधि अस्मत जुहुरानम एनो इसको विच्छेद कर देंगे बाकी सारे शब्दों का सिर्फ प्रैक्टिस करना है तो मैं वापस एक पर पढ़ती हूं अग्नेने सुपधाराय अस्मान विश्वानि देव वयुनानि विद्वान यूयोधि अस्मत जुहुरानम एनो भुईष्ठाम ते नम उक्तिम्मिधें ते करेश्ट करेश्छ